जैभीम नमबुद्धाय भारत के साथ-साथ विदेशों में बेठे हुए हमेरे सभी अमबेटकर वादियों से मैं आज एक अपील करने के लिए लाइव आया हूँ हाला कि मेरे उत्तर प्रदेश के दोरे चल रहे हैं और उत्तर प्रदेश में आज एक खबर हमने आज के अमर उजाला में पड़ी है और ये खबर सभी अमबेटकर वादियों के साथ-साथ भारत में जितने भी लोग सविधान को मानते हैं ये उनके लिए बहुत ही दुखत ख है कि नए सविधान के साथ नए संसद में हो प्रवेश और ये यतिंद्र नात गिरी इन्होंने ये स्टेट्मेंट दी है इनका कहना है मैं ये निउस आपको पुरी पढ़के सुनाता हूँ क्योंकि बहुत लोगों के पास ये पेपर निउस पेपर नहीं आता होगा लखनों में ये पेपर इनकी जो सवा होई है उसमें उनोंने ये बात कही है जुना आखडा के महा मंडलेशवर यतिंद्र नात गिरी ने कहा कि देश की नए संसद में नए सविधान के साथ प्रव इंडियन मेडिकल एसोसियेशन जिनोंने अभी आयमे ने बाबा रामदेव को कोट में खीचा है वो आयमे इंडियन मेडिकल एसोसियेशन को समाप्त किया जाए राजधानी के विकास नगर स्तीत जीवन दीप आश्रम पहुचे महा मंडलेशवर ने कहा कि नए संसद के अधारित हो जिसमें एक देश एक नागरिक्ता की बात हो धर्म जाती और मौलिक आधिकारों को लेकर भेध नहों क्योंकि मौजूदा सविधान इन आधारों पर भेध करता है यानि अभी जो सविधान है वो धरम के आधार पर जाती के आधार पर और मौलिक अधिकारों के आधार पर भेदभाव करता है ऐसा मांडलेश्वर का कहना है समानता की बात तो की जाती है मगर ऐसा है नहीं नए सविधान में आरक्षन पर पुनर विचार हो उनों ने कहा कि मदर से पूरी तरह समाप्त हो आतंग और धर्मानतरन के लिए वहाँ भी मदर सो और मौलनाओं को फंडिंग कर रहे है प्रदान मंतरी ने जनसंक्या पर रोक के लिए कानून बनाने का अश्वासन सादू संतों को दिया था मगर अब तक इसे बनाया नहीं गया जो भी दो बच्चों से अधिक पैदा करे उनके लिए कठोर सजा बिल अविलंब लाया जाए असम आसाम सरकार की तरह उत्तरपदेश की योगी सरकार को भी ऐसा बिल जल्दी ही लाना चाहिए उन्होंने कहा कि IMA यानि Indian Medical Association इसाई संगठन है आयूरवेद इसे समाप्त करना चाहिए आयूरवेद पूरी तरह बिमारी को ठीक करता है जबकि अलोपति मर्ज को दबाती है ठीक नहीं करती करोना में बड़े बड़े चिकित सा संस्थानों ने आयूरवेदिक काणा पिलाया है करोना वेक्सीन के संकट को लेकर कहा कि ये और इन्होंने एक बात कही कि हिंदूों को अब बड़ा दिल करना होगा महा मंडलेश्वर ने कहा कि देश के 98% मुसलिम हिंदू ही है वो पुर्व में किनी कारणों को से मुसलिम हुए अब वो घर लोटना चाहते है तो हिंदूों को दिल बड़ा करना चाहिए उसके लिए रोटी और बेटी का संबंद बनाना होगा यदि उनकी बेटी यानि मुसलमानों की बेटी आपके घरों में आती है तो उसका स्वागत करना चाहिए ये समझना चाहिए कि वो हिंदू भी ही है तो ये एक ख़बर आज के निउस में चपी है इन्होंने किसी कारेकरम में ये जहर उगला है लेकिन मैं आप लोगों से जितने भी हम बेट कराई इस पूरे देश विदेशों में बेटे हुए है मैं आप सभी लोगों से निवेदन करना चाहता हूँ कि देश दुरोह का मामला दर्ज करवाना है The Prevention of Insults to National Honor Act 1971, Act No.69 of 1971 Section 2 के तहट मांडलेश वर पर देश दुरोह का मामला हमें दर्ज करना है मैं सभी अम्बेट करवादियों से, सभी धर्म के लोगों से जो सभीधान के बदोलत अपने धर्म का प्रचार और प्रसार इस देश में कर रहा है ऐसे सभी धर्मों के निताओं से, लोगों से, बाबा साब को मनने वाले लोगों से अपील करना चाहता हूँ कि अपनी अपने डिस्ट्रिक्स में, अपने अपने तहसीलों में, जहां कई पर भी हो, जहां किसी भी स्टेट में हो अपने अपने निवेधन कलेक्टर को दीजिए और इस दा प्रिवेंचन आफ इंसर्ट्स टू नैशनल ओनर आट नाइटी सेवेंटी वेन के तहट माणडविलेश्वर को देश द्रोह के मामले में खीचा जाए उसकी लिए अलग-अलग पुलिस सोक्यों में, कलेक्टरेट्स में ये निवेधन हमको देना है तो यही अपिल में करना चाहता हूँ और एक अपिल में भारत के बाहर बेठे हुए जितने भी अमबेट कराइट्स है, और्गनाइजेशन्स है, समता के उपर काम करने वाले जो और्गनाइजेशन्स है मैं उनसे अपिल करना चाहता हूँ, कि अपने-अपने एमबेसीज को इस खबर का आधार बनाते हुए कि भारत में हिंदू राष्ट की मांग करने के लिए इन्हें देश द्रोह का, अगर इस देश में कोई खलिस्तान की मांग करता है, तो खलिस्तान की मांग करने वाले लोग जिस तरह से देश द्रोही है, अगर इसलामिक स्टेट की मांग करने वाले लोग जिस तरह से देश इस द्रोह का मामला मुकदमा चलाया जाए इसके लिए निवेदन आपको अपने कलेक्टर ओफिस में आपके SP, DSP ओफिस में आप लोगों को देना है और ये निवेदन मैं चाहूंगा कि वर्ल्ड के अंबेट कराईट, जितने भी अंबेट कराईट सोसाइटीज है, गुरु के उपर शाशन हो और इन लोगों की नागरिक्ता रद करने का काम हो, आप लोगों को पता होगा कि कुछ सालों पहले, दो या तीन साल पहले भारत के सविधान को संसद के सामने जलाया गया था, ये मामला इसी Prevention of Insults to National Honor Act के अंदर चलाया गया, जिन लोगों ने भारत के सव पूमी पर रहने का अधिकार नहीं है, एक सविधान इस देश में लागू होने के बावजूद, ये नए सविधान की मांग करता है, ये मौझूदा सविधान का अपमान है, डिफेमेशन है, और इसी Act के तहट हमें इस मांडिलेश्वर को, इस भारत के धरती से, अगर तु इस देश का सविधान तुमको पसंद है, उस देश में जाकर रहो, इस देश में आपके लिए कोई स्तान नहीं है, भारत के मिट्टी पे रहोगे, यहाँ पर आश्रम बनाओगे, यहाँ के सुविधा है, आप लोग लोगोगे, यहाँ की electricity आपको चाहिए, यहाँ का पानी मट्के आश्रम के लोगों की सिखों को, मुसल्मानों को यह आपिल करनी है, कि इस मांडलेश्वर की नागरिक्ता रद की जाए, और इसे भारत के भार फेका जाए, यही मैं आप लोगों से निविधन करने के लिए आज लाईव आया हूँ, और यह बात हम, मैं आज तो दो मैं हूँ, जैसे ही मैं मुंबई मेरे घर पहुचता हूँ, सबसे पहले यह पिटिशन फाइल करने का काम मैं करूँगा, और इस मांडलेश्वर की नागरिक्ता रद करवाने का काम भी हम करेंगे, और मेरे साथ साथ आप से भी मैं अपिल करता हूँ, कि जहां तई पर भी ह लोगों ने मुझे सुना, उसके लिए आभाद, धन्यवाद, जै भीन, जै भारत, जै बुद्ध.